त्रैपस्ट जॉडल फुटिंग को कैसे स्टडी किया जाता है कैसे पड़ा जाता है और टो कैट की डॉइंग के ओपर तो फ्रेंड्स आप जानते हैं कि बहुत सारे डिफेंट टाइप की फुटिंग्स हम लोग रूज करते हैं कि स्ट्रक्शल ड्रोइंग्स और जो हमारे जो स्ट्रेटा होता है उसके उपर यह सारी चाहिए डिपेंड करती है कि किस टाइप की फुटिंग हमें वहां पर यूज करनी है तो फ्रेंड्स इस वीडियो में हम बात करेंगे अपनी ट्रैपसर फुटिंग के बारे में और आटो करते हैं और यहां आप देख सकते हैं फ्रेंड्स यह है हमारी फुटिंग का यहां पर आप देखेंगे प्लान टॉप यूप यूप यहां हां एकि इसका स्टेपिकल स्क्षेशन है यह और इसे पहले हम लोग आगए इसे में बात करें सब्सक्राइब जानते हैं कि यह जो है इसके साइड में यह क्या दे रखा है यह क्या चीज है तो फ्रेंट्स यह है हमारा लियाउट प्लान तो फ्रेंट्स यहां पर आप देखेंगे डिफरेंट जो हैं नाम यहां पर लिखेंगे हैं F4, F1, F1 और अलग-अलग F2, F5 यह क्या है और यह किस टाइब की फूटिंग्ग्स हैं यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर दिखा रखा है ट्रार्फेर का नाम जो है वो आपकी पहचान है यहां पर जो है फ्रेंड्स एक टाइप ऑफ फुटिंग है बट अगर हमें इसको पढ़ना है कि यह कहां पर लोकेट करती है हमारे प्रोजेक्ट साइड के अंदर तो इनको फ्रेंड्स हम लोग ग्रिड लाइन से डिनोट करते हैं ग्रिड लाइन से हम इनका लोकेशन को फाइंड आउट कर सकते हैं जैसे कि बात करते हैं अगर हम इस एफ फुटिंग की बात करें तो यह कह सब्सक्राइब कर देटेल अगर हम किसी को बताना चाहते हैं कि सर वी आर मेंकिन अपी सिसी फॉर एफ फाइब सब्सक्राइब कर देन हमें बताना पड़ेगा कि जो हमारी एफ फाइब फुटिंग है जी जिरो सेवन जिरो बी अबलिक बीज दैश जैड के ओपर हम उस पर्टिकुलर फुटिंग की पात कर रहे हैं डैट्स दैन ही विल अंडर्स्टैंड इस पर्टिकुलर फुटिंग की बात कर रहें तो इस हैं हमारी घिस लाइन्स एकसे सिस द्रेंट्ध डिरैक्शन में तो फृंपली यह समझ कि खेंगे कि यह वलाइनस की या तो फ्रेंड यहां पर आप देख सकते हैं we have different type of footings f1 f2 f3 f4 f5 f6 and footing size जो है यहां पर लिखा हुए है a b c d r x x x x इन्टु y यह क्या है इनके बारे में हम detail में बात करेंगे अपने इस वीडियो में तो बने रही है हमारे साथ तो फ्रेंच सभसे पहले हम चलते हैं आपने प्लान के अंदर गुव उपर डेक्षं में यहां पर हमकर कर धान हों Sr. प्रुवाइड कर फ्रेंच कि इस दिटेल के अंदर रहोएं उसके पहले देखते हैं चैनु सब्झेटन की निश्म उसके उपर जाना है F1 footing का मतलब 3300 by 3300 की यह हमारी AA means length to width जो है हमारी AA 3300 ऐसे में भी 3300 और ऐसे में 3300 हमारी length और width जो हमारी 3300 है both are equal means यह एक square footing है bottom इसका square है then we will move again at top यहां पर आप देख सकते हैं XY और यहां आप इस प्लान के अंदर जाएंगे तो यहां पर भी आपको दिखाएगा X & Y यहां पर आप देख रहें X & Y X & Y और यहां पर आप देखे X & Y की detail क्या कहती है 1850 by 2050 तो यह इसका top का जो है वो detail है means नीजे इसका square है टॉप में इसका rectangular portion है उसके हम बात करते हैं फ्रेंट डी कैपिटल डी और स्मॉल डी यह क्या दिनोट कर रहे हैं तो यहां पर आप देख सकते हैं कैपिटल डी 650 और स्मॉल डी 275 means जो हमारी फुल हाइट है trapezoidal footing की डैट इस कि डी कैपिटल डी और जो square portion है हमारा उसकी हाइट है हमारी इस्मॉल डी में 650 हमारी टोटल हाइट है Saim있는 25 हमारी जो है जो हमारा स्क्वार पोर्ज ने उसकी हायट एसी हमें हमारे ह्मया एसका टर्याप्वोर्ज गॉसकी हमें हाइट कान से पता चल सब जा एगी 70-isch माईने 2 trapezole footing की हमारी details जो हमने पढ़ने सीखिए हैं इसके साथ में आप देखेंगे section में कि यहां पर नीचे इसने दिखा रहा का है PCC that this is called PCC और PCC जो होती है friends plain cement concrete जो हम लोग कहते हैं यह हम लोग bottom में provide कराते हैं ताकि हम एक surface अपनी footing के लिए हम provide कर सकें उसके लिए जो है यहां पर PCC हम लोग करते हैं before RCC friends यहां पर आप देखेंगे PCC की जो width दिखा रही होती है वो drawing में नहीं दिखा देते हैं कभी भी वो हमें अपनी footing के इसाब से निकालनी होती है और आप देखेंगे कि यहां पर जो footing के भार इसने दिखा रहा है जो RCC size है हमारा 3300 by 3300 उसमें चारो तरफ से इसने 100 mm जो है वो बड़ा कर रहा है means जो size है 100 mm बड़ा है अगर हम 3300 की बात करें तो 3300 length में बताएं तो 3300 plus 100 plus 100 mean 3500 width में भी 3300 plus 100 plus 100 mean 3500 by 3500 की हमारी PCC की जो हमारी वो length and width आएगी और depth कहां से मिलेगी वो depth यहां पर दिखा रहे हैं 100 mm की और reinforcement की details friend हम लोग आगे next video में discuss करेंगे तो hopefully जो है यह वीडियो में आपको समझ में आ गया होगा कि grid line किसको कहते हैं friend यह अगे एक बार रिपीट कर लेते हैं यह x axis grid line यह है y axis grid line और grid line हम लोग use करते हैं to to find out the location of a particular particular footing और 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 कोई भी हमारी चीज है उस पर्टिकुलर जो इसकी location को find out करने में हमें help करता है grid lines उसको denote करते हैं हम लोग grid line के वे से grid line की help से उसके बाद यह हमारा plan है जिसमें यह हमारी यहां पर दिखा रखी है length और width उसकी जिनकी detail हमें मिलेगी हमारे details column में उसके बाद यहां पर x y यह हमारा plan के अंदर भी दिखा रहा है x and y जो है length and width है यहां पर भी आप देख सकते हैं उसके बाद capital d और small d जो है उस portion की तो और इन दोनका जो trapezoidal footing की जो depth निकलेगी जो trapezoidal portion जो है उसकी depth कैसे निकलेगी capital d minus small d से जो हमारे difference आएगा वो trapezoidal portion की depth आएगी और यह हमारा जो है यह details हम लोग यहां पर देख सकते हैं यह F1, F2, F3, F4, F5 इनकी details यहां पर provide कर रखी है means A जो हमारा AA है उसकी यहां पर lantern width दे रखी है इस capital d की depth दे रखी है small d की depth दे रखी है and xy की यहां पर lantern width आपको provide कर रखी है तो friends hopefully यह video आपको अच्छा लगा होगा अगर यह video आपको अच्छा लगा है तो इस video को like and subscribe चरूर करी हमारे चैनल को ताकि हम आगे भी आपके लिए ऐसे ही knowledgeable videos लाते रहे हैं friends perfect institute जो है India's best civil engineering institute है we provide short term courses for our civil engineers at lowest course fees और non-technical students भी हमारे यहां से काफे सारे various जो हैं वो courses पर्चू कर सकते हैं like quantity like construction supervisor course document controller etc तो friends अगर आपको यह video अच्छा लगो प्लीज लाइक and subscribe चरूर कीजेगा thank you friends thanks for watching this video